योगी सरकार में मंत्री और बीजेपी नेता नंद गोपाल गुपता नंदी आजकल चर्चा में हैं अपने ही पार्टी खिलाब बयान बाजी करने के बाद अब एक वीडियो जारी करके उन्होंने अपनी कहाने सुनाई है उन्होंने उन दिनों के दर्द को बताया है जब किसी ने खीच कर उन्हें तमाचा लगा दिया था और उसी तमाचे ने उन्हें बड़ा बना दिया बच्पन से ही मैंने कभी ये नहीं सोचा कि ये बड़ा काम हम नहीं कर सकते कभी फुटपाद पर पटाके की दुकान कभी होली पर रंग और गुबाड़े बेचे हमने पिता जी फूर्थ क्लास इंपलाई जहां जोपड़ पट्टी होती है गरीब लोग रहते हैं जोपड़ पट्टी कुड़ा बिनने वाले लोग वहां रहते थे और दिन पर एक बड़े घर की बेगारी इसलिए करते थे कि और रात को अपने घर टीवी देखने दे जानबूच के गलती नहीं कि कभी गलती इसकोई गलती हुई होगी अलाकि वो मुझसे कहता तो मेरा जूता पॉलिस करा के लाओ तो उसका जूता पॉलिस करा के लाओ तो उसका जूता पॉलिस करा के लाओ तो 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 जू बनादेगी योगी सरकार में और जोगिक विकास मंतरी नंद गोपाल नंद इन दिनो अपनी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है और इस नाराजगी का कारण है सपा से बीजेपी जोईन करने वाले नेता रईश चन्द सुकला दरसल मंतरी नंदी की तरफ से जारी बयान के मताबिक अस्थानी विधायक के रूप में उन्हें विश्वास में लेना तो दू बिना किसी अवचारिक सुचना दिये सपा नेता रहे रईश चन्द सुकला को बीजेपी में जोईन का लिया गया जिसके बाद राजनती गलियारों में चर्चा है कि इनी कारणों से मंतरी नंद गोपाल नंदी खुल कर बीजेपी के खिला मोर्चा खोल रहे है वही अब एक वीडियो जारी करके नंद गोपाल नंदी ने पॉलिटिक्स के साथ ही साथ इमोशनल कार्ड भी खेलने की कोशिस की है बागी इस खबर को लेकर आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं बियो रिपोर्ट यूपी तक